जय महाकाल। नमस्कार दोस्तों, मेरे YouTube channel all mix Gyan Sagar आपका स्वागत है। दोस्तों, मेरे चैनल के जितने भी सब्सक्राइबर हैं, जो दर्शक बंधु हैं, उन सभी को आज दीपावली का पावन पर्व की हार्दिक शुभकामनाएं और आप सबके घर में खुशी मंगल माँ लक्ष्मी का वास हमेशा बनी रहे। इसी के साथ में आप सभी को मैं माता रानी से कामना करता हूं कि आप लोग हमेशा मुस्कुराते रहें, खुश रहें और आपका और दूसरों का हमेशा कल्याण कल्याण हो। दोस्तों, आज की इस वीडियो में आप लोग एक नई जानकारी जानने को सुनने को मिलेगा। बहुत लोगों ने इसके बारे में मुझे बात किया था कि गुरुजी ऐसा कोई मंत्र या तंत्र बताओ जिनसे तुरंत वशीकरण हो सके और हम उनके पास ना जा सकें और हम यहीं से बैठे बैठे कहीं दूर से वशीकरण कर दें। दोस्तों, तो मैं आज आप लोग आप लोगों को वह मंत्र और विधि नियम बताने जा रहा हूं। उनसे कुछ कुछ बात आप लोग को पहले बता देता हूं कि ज़रूरी क्या है। वशीकरण कोई खेल नहीं है कि किसी का भी नाम पता ले लो और वशीकरण कर दो, यहाँ से हो जाएगा। यह बिल्कुल सत्य है। जब किसी का वशीकरण करते हैं तो सबसे पहले कुछ बातों का ध्यान रखना है, जिसमें पहले वशीकरण पति पत्नी इसके अंतर्गत में वशीकरण करोगे तो सही होगा। कोई सगा संबंधी है, उसमें द्वेष चल रहा हो, झगड़ा चल रहा हो, तो उनके लिए जो प्रयोग करते हैं वह सम्मोहन कहलाता है। सम्मोहन और वशीकरण दोनों का थोड़ा सा अलग अलग है, लेकिन एक ही जैसा है। तो जो नेक हित के लिए हो, जनहित के लिए हो, जिनसे परिवार बन सके, टूटे ना, वह प्रयोग इनके द्वारा इन वशीकरण मंत्र और साधनाओं का करोगे, इनका प्रयोग जनहित के लिए, तो बिल्कुल तत्क्षण और सही ढंग से काम होता है। यह हो गया। दूसरा, उनके यह प्रयोग कोई भी वशीकरण करने के लिए कुछ बातों का ध्यान रखना पड़ता है, जैसे कि किसी का भी यदि इसमें जरूरत कुछ चीज़ों को होता है, जैसे उनका नाम, गोत्र और उसका टाइटल, जाति, या फिर उस जगह का जहाँ पे वर्तमान में रहते हैं या रहती है वहाँ का गांव का नाम, या पहला आपको पता होना चाहिए। जब भी प्रयोग करते हैं तो वो शुभ दिन शुभ नक्षत्र में होना चाहिए और सही विधि नियम के साथ में करोगे तो ही वशीकरण होगा। अन्यथा बहुत सारे हैं, मैंने बताए हैं उनको गुरु जी हमने किया है हुआ नहीं। सही विधि से सही तरीके से करो बिल्कुल होगा, क्योंकि बहुत सारे मैंने मंत्र पहले ही यूट्यूब में दे चुका हूँ, उनका बहुत लोगों ने प्रयोग किया, बहुत लोगों का ज़िंदगी घर परिवार बन चुका, सुन के अच्छा लगा। बहुत सारे हैं, व्हाट्सएप में भेजे हैं, कमेंट में भी बहुत सारे हैं, मैंने देखे हैं। <clears throat> तो तात्पर्य है कि उनका सही उपयोग करोगे तो सही तरह से होगा और सही विधि के साथ में। तो आप सबसे पहले उन जब किसी का व्यक्ति का वशीकरण करते हो तो जनहित के लिए है, ये पहला विचार कीजिए। दूसरा, उनका नाम, पता, गोत्र या तस्वीर आपके पास में हो। तीसरा, वह उनके शरीर में किसी प्रकार का तावीज हो या फिर बंधन हो या फिर उनके देवी देवता का कवच हो, उनको तोड़ना पड़ता है। कई जगह कई बार होता है कि उसके शरीर में बंधन होता है, जिसके कारण हम यहाँ से शक्ति भेज देते हैं, वह कार्य नहीं करता, उसको बंधन तोड़ना भी अनिवार्य है। यह सब बात को आप ध्यान रखोगे, उसके बाद में प्रयोग करोगे सही विधि से तो बिल्कुल हंड्रेड परसेंट वशीकरण होगा, लेकिन जनहित के लिए। अब इनको किसी के लड़की या फिर अन्य चीज को प्यार के जाल में फंसा करके उसकी जिंदगी बर्बाद करने के उद्देश्य से यदि यह मंत्र का प्रयोग करोगे, इन शक्तियों को प्रयोग करोगे तो वह जो है सफल नहीं हो पाता है। इसलिए यह जो है जनहित जन कल्याण के लिए और दूसरों को उपयोग के लिए किसी की जिंदगी बन सके, इस उद्देश्य से मैं यह जानकारी आप लोग के समक्ष रखने जा रहा हूँ। इसका विधि नियम आप जरूर ध्यान से सुनिए, क्योंकि मंत्र कहीं से भी लिया जा सकता है, लेकिन विधि जो है वो सही विधि, सटीक विधि आपको कहीं नहीं मिलेगा। इसलिए सबसे पहले इसका विधि नियम जानना बहुत जरूरी है। बिना विधि नियम का कोई मंत्र काम नहीं करता है। दोस्तों चलो बात करते हैं इसको किस तरह से करते हैं। जब भी किसी पति पत्नी का आप वशीकरण कर रहे हो या फिर सास बहू में झगड़ा हो या कोई भी अपने उच्च पदाधिकारी है, उनके में आप में अनबन है, आपके आपके अनुकूल उसको बनाना है, आपके तरफ उसको करना है, सम्मोहित करना है या अपने अनुकूल बनाना है, तब आप प्रयोग कर सकते हैं। <clears throat> कोई दुश्मन पक्ष है, आपका कोर्ट कचहरी चल रहा है, तो वो आप चाहते हैं कि वो अपने पक्ष में आ जाए और उसका भी बन जाए, हमारे ही बन जाए, तो आप इनका प्रयोग कर सकते हैं। इनको प्रयोग नाम, उनका पता, जिस गांव में रहता है उस गांव का नाम, और साथ ही साथ उनका यदि पैर का मिट्टी या फिर सिर का बाल या कपड़े या होना आवश्यक है, यह प्राप्त हो जाता है। इनमें से कोई भी एक होगा, नाम या सिर के बाल हो गया तो ठीक है, और पैर का मिट्टी हो गया या कपड़े हो गया तो हो, क्योंकि ये जरूरी है, यह ले लेना है आपको। और उसके बाद में आपको जो मैं मंत्र बताने वाला हूँ, विधि नियम, उसको आप शुभ दिन में सिद्ध कर लीजिएगा। सबसे पहले मैं सिद्ध करने का तरीका बता देता हूँ, फिर उसके बाद में प्रयोग करने का विधि बता देता हूँ। इसको अभी सूर्य ग्रहण आने वाला है, सूर्य ग्रहण में या फिर चंद्र ग्रहण में या फिर दीपावली या फिर होली या फिर सावन के अमावस्या या शुभ दिन तिथि में इसको सिद्ध किया जाता है। सिद्ध करने के समय में आपको एक नारियल, दो नींबू, पांच प्रकार की मिठाई, बंगला पान, लौंग इलायची एक देसी मुर्गी का अंडा, यदि ना मिले तो एक अंडा और थोड़ा सा शराब, यह आवश्यकता पड़ेगा। यह तामसिक प्रक्रिया से है लेकिन तुरंत काम होता है। यह सामग्री आपको ले लेना है। अभी सूर्य ग्रहण आने वाला है तो आप सूर्य ग्रहण के दिन एकांत जगह में या एकांत रूम में जिसमें आपके सिवा कोई ना हो, और उस रूम में या फिर एकांत जगह में आपको सबसे पहले जाना है और पानी से चौका लगा लेना है। चौका लगाने के बाद में अरवा चावल रख देना है, उसके ऊपर में दीपक जलाना है। दीपक जो जलाएंगे दो प्रकार के दीपक का इस्तेमाल होगा। एक तो आप मिट्टी का दीपक बना लेंगे या फिर आटे का दीपक बनाएंगे। मिट्टी का पका वाला ईंटन उसका दीपक नहीं, मिट्टी का तुरंत आपको गीला कर लेना है, मिट्टी बना लेना है और उसी में तेल डाल करके आपको दीपक बनाना है। तेल जो इस्तेमाल होगा वह जो है सरसों तेल होगा। उनको रख देना है। रखने के बाद में गणेश, गुरु, सरस्वती और रक्षा मंत्र सुरक्षा के लिए पढ़ लेना है और सभी के नाम से पूजन कर लेना है। आपको एक नारियल वहाँ रख देना है और पांच प्रकार के मिठाई रख देना है और बंगले पान में लौंग इलायची रख देना है। तीन लौंग दो इलायची रख देना है सभी में, और सभी में मीठा सामग्री रख देना है। रखने के बाद में आपको एक नींबू लेना है और उस स्थान के देवी देवता के नाम से आपको दे देना है। माता सरस्वती, माता दुर्गा, महाकाली, इनके नाम से दे देना है। और देने के बाद में आप मंत्र जाप आरंभ करेंगे। मंत्र जाप आरंभ करने से मंत्र इस प्रकार हैं।
आदि आदि फूकना, झालम बास करील, बासन पत्ती धर के पनिहारिन मोहा, राजा के दरबार मोहा, रानी के अटारी मोहा, जगदम्बे मोहा, इक्कीसों मोहनी के मोहे से अमुक अमुक बर वज्र के मोहा जाए, हाँक पड़े माँ चंडी के।
इसी तरह यह मंत्र है। इसी मंत्र को आपको सिद्ध कर लेना है। इसको एक सौ आठ बार पढ़ेंगे और उसके बाद होम धूप दे देंगे। उसके बाद में अंतिम में आपको एक ना एक देसी अंडा है, उनको आपको वहाँ पे दे देना है। आप फोड़ सकते हैं या फिर वहाँ अर्पित कर देना है, चढ़ा देना है। उसके बाद में थोड़ा शराब है उनको दे देना है आपको शमशान काली के नाम से, महाकाली के नाम से। इतना कर देने से यह जो है पूरा सिद्ध हो जाएगा। अब सिद्ध हो जाने के बाद में आपको इनको प्रयोग कैसे करना है, यह तो सिद्ध हो गया। अब प्रयोग करने के लिए आप जब भी किसी का वशीकरण करना चाहते हैं तो उनके लिए आप दो आटे का पुतली बनाएंगे, एक लड़का एक लड़की का। यदि वो लड़का लड़का है तो लड़का लड़का का बनाएंगे और वही सामग्री फिर आवश्यकता पड़ेगी जिसमें आप प्रयोग करेंगे। अब आप उनको पुतली बना देना है, आमने सामने आपको खड़ा करना है, उसका चेहरा उसके तरफ देखना चाहिए और उनको खड़ा करेंगे। लड़की का मुख जो है उत्तर दिशा की ओर होगा और लड़के का मुख दक्षिण दिशा। फिर अगर इस तरह बैठते हैं तो यदि आप पश्चिम दिशा की ओर बैठते हैं तो आपका मुख पूर्व दिशा की ओर होगा। तो लड़की का मुख उत्तर दिशा की ओर होगा और लड़का का मुख दक्षिण दिशा की ओर होगा। इसे आप रखेंगे। अब आप बैठ करके उनको रख देंगे और उसी तरह से पूजन आराधना करेंगे गणेश, गुरु, सरस्वती का रक्षा मंत्र सुरक्षा घेरा। उसके बाद में आप सर्वप्रथम
वहाँ पे उनके प्राण प्रतिष्ठित करेंगे उन दोनों में। उनके लिए गणेश का मंत्र, गणेश का तीन बार नाम लेंगे और गुरु जी का पांच बार नाम लेंगे और नौ ग्रह का एक बार नाम लेंगे। जैसे कि श्री गणेशाय नमः, श्री गणेशाय नमः, श्री गणेशाय नमः, यह डाल करके उन दोनों में छिड़क देना है। गुरुदेव का ओम गुरुभ्यो नमः या गुरु ब्रह्मा गुरु गुरुदेव महेश गुरु साक्षात परब्रह्मा तस्मै श्री गुरुवे नमः, इस मंत्र के पाठ कर सकते हैं। या फिर गुरु गुरु चांद गुरु सूरज गुरु फोर गुरु सिद्ध गुरु सन्यासी गुरु देवगुण गुरु गुरु धेंतर सब सब विद्या हाँक पढ़िया, यह मंत्र पढ़ करके भी आप उसमें डाल सकते। उसके बाद नवग्रह देवता के नाम में ले लेंगे। नवग्रह सोम मंगल बुध गुरु शुक्र शनि राहु केतु नवग्रह देवताभ्यो नमः, ये नौ ग्रहों का नाम लेकर के आप छिड़क देना है आपको। उनके बाद में वो प्राण प्रतिष्ठित हो जाएगा। उसके बाद में आपको इसमें इक्कीस नींबू लेना है। इक्कीस इक्कीस नींबू को एक नींबू काटना है और दो भाग हो जाएगा। वो मंत्र पढ़ते हुए आपको काटना है और काट करके आधा एक पुतली में और आधा एक पुतली में आपको करना है। ध्यान रखें, दाएं हाथ पकड़ेंगे उसको बाएं तरफ करना है, बाएं हाथ में पकड़ेंगे उसको दाएं तरफ करना है और मंत्र पढ़ते हैं निचोड़ देना उसके सिर में। इसी तरह से इक्कीस मंत्र उच्चारण करेंगे और इक्कीस नींबू को काट काट कर उनके रस को उसके ऊपर में डालेंगे। उसके बाद अंत में आपको एक जो अंडा है उसको वहां पे फोड़ देना है, फोड़ देना है। फोड़ने के बाद में आपको हुम शराब उसके छिड़क देना वहां पे बगल में, पुतली के ऊपर में नहीं, उसके बगल में। और इस तरह से यह प्रक्रिया कर दिया जाएगा। जैसी यह प्रक्रिया करोगे तीन घंटा के अंदर में इसका प्रभाव आपको पता चल जाएगा। मैं फिर एक बार कहता हूँ, यह जो है जानकारी या जनहित के लिए उपयोग करें, किसी को नुकसान के लिए, किसी की जिंदगी बर्बाद करने के लिए ना करें। अब यह इसी तरह से प्रयोग करते हैं और उसके बाद में यह हो गया। उसके बाद से उस पुतली को आपको जमीन के नीचे दबा देना है। एक बात यहाँ विशेष ध्यान रखें, जब यह परिक्रमा कर रहे हो उस समय आप पुतली को फिर उठाओगे फिर डालोगे, इसलिए एक गड्ढा पहले तैयार कर लो। गड्ढा के नीचे में उस पुतली को रखो और उसके बाद में जब सारा चीज हो जाएगा उसी में डाल दो गड्ढे में, तो उसके बाद उसे माटी में ढक दो, मिट्टी से ढक दो उसके ऊपर। यदि आपका मिट्टी में नहीं हो रहा है तो आपको उसके किसी नदी किनारे उनको एक मिट्टी के बर्तन में पैक करके रख दो और दोनों को ढक करके जब दोनों पुतली को रखोगे तो वापस में ऐसे गले मिले हों इस तरह से होने चाहिए, जिन व्यक्ति करो उस तरह से उनको ढक देना है। उसके बाद में यह प्रक्रिया आपको हो जाएगा। यह एक ऐसा प्रयोग है जिसके तुरंत प्रभाव पता चलता है। यहाँ पे एक बात और, यदि किसी व्यक्ति को बंधन कटा हुआ है, बंधन लगा हुआ है, तो उसको काटने के लिए आपको एक नींबू लेकर के उसके उसे व्यक्ति के नाम से यदि कोई बंधन किया हुआ है तो एक नींबू में जो है बंधन लगा देना है, सिंदूर लगा देना है और लगा करके सात बार उनके उस लड़की या फिर उस लड़का के सिर में घुमा करके उसको काट करके चार टुकड़ा करना है, चारों दिशा में फेंक देना है। इससे बंधन को यदि रोकता है आपके प्रभाव को, वह जो हट जाएगा और आपका कार्य जो है सफल हो जाएगा। इस तरह प्रयोग है दोस्तों। और ग्रामीण तंत्र मंत्र के बारे में आपको आगे जानकारी दूंगा। अगर यह जानकारी आपको अच्छा लगे तो एक लाइक जरूर कीजिएगा। मेरे चैनल में नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब करके बगल बेल आइकन उसे प्रेस करके ऑल सेलेक्ट कर लीजिएगा, ताकि जब भी मैं कोई वीडियो बनाऊं उसकी जानकारी आपको सबसे पहले मिल सके। वीडियो देखने के लिए धन्यवाद। Thanks.